चारधाम यात्रा को लेकर सरकार ने इस बार तैयारियों पर विशेष ध्यान रखा है। सरकार का लक्ष्य है कि इस बार यात्रा को बहुत भव्य रूप से संचालित किया जाए। इसी क्रम में लगातार समीक्षा बैठकें भी हो रही हैं। आज सचिवालय के विश्वकर्मा भवन में पर्यटक, पर्यटन मंत्री व लोक निर्माण विभाग मंत्री सतपाल महाराज ने पीडब्ल्यूडी की समीक्षा बैठक ली और सभी अधिकारियों को निर्देश दिए, चारधाम यात्रा सड़कों को दुरुस्त रखा जाए, किसी प्रकार से भी यात्रा बाधित नहीं होनी चाहिए। और इसके साथ ही सतपाल महाराज ने बताया कि पीडब्ल्यूडी विभाग में जो भी पद अभी रिक्त है उन्हें जल्द से ही भरा जाएगा।
इसमें सब तैयारियाँ हमारी बिल्कुल हम जागरूक हैं, तैयारियाँ हमारी पूरी हो चुकी हैं। ये बैठक जो थी ये समीक्षा बैठक थी, इसमें हमने काफ़ी बिंदुओं पर जो है चर्चा की है। खासकर जो हमारे डिपार्टमेंट्स के अंदर जो रिक्त पद हैं उनको भरने के आदेश दे दिए गए हैं, तत्काल उसमें जो है भर्ती की जाए और लोगों को भरा जाए जिससे कि काम में रुकावट ना हो। इसके साथ साथ जो हमारे क्षतिग्रस्त मार्ग हैं उन पर पुल और परिसंपत्तियों के पुनर्निर्माण के कार्य जो हैं उनमें तेजी लाई जाए। इसके साथ साथ सेफ्टी ऑडिट, जो हमारे ब्रिजेस होते हैं और उनके नीचे खनन हो जाता है और ब्रिजेस कोलैप्स कर जाते हैं, तो उनका सेफ्टी ऑडिट के लिए हमने आदेश दिए हैं कि सेफ्टी ऑडिट होना चाहिए। काफ़ी ब्रिजेस हमारे पहाड़ों में हैं, तो ये सुनिश्चित देखा जाए कि पानी का कोई फोर्स या पानी का कोई वेग उनको काट नहीं रहा है और ब्रिजेस की सेफ्टी है ताकि उसमें जो यात्री चल रहे हैं वो सुरक्षित हैं। तो ये सारे हमने हिदायत दी हैं और अच्छा हमारे अच्छा काम किया है हमारे डिपार्टमेंट ने, तो लोगों को शाबाशी भी हमने दी है और हिदायत भी दी।